तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा कि बिना सीएससी के आप जो है आधार सेवा केंद्र किस तरह से खोल सकते हैं, आज की इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो वीडियो में बने रहिए एंड तक। चैनल पे नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का कंटेंट मिलते रहता है। तो दोस्तों जैसे कि आप अगर एक सीएससी वीएलई हैं तो आप जो है आधार का काम करना चाहते ही हैं। हर कोई सीएससी वीएलई चाहता है कि वो जो है आधार सेंटर ओपन कर सके और जो आधार का काम होता है वो अपने सेंटर से ईजिली कर पाए। तो दोस्तों आधार सेंटर ओपन करने के लिए आपको बिना सीएससी के भी क्या क्या करना पड़ेगा, आज के इस वीडियो में सारा कुछ बताने वाला हूं। दोस्तों जिन लोगों का सीएससी रहता है उनके पास तो जो है सीएससी यूसीएल का रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन रहता है, जिससे कि वो सीएससी यूसीएल का रजिस्ट्रेशन करके जो है आधार सेवा केंद्र ले सकते हैं। लेकिन बहुत सारे वीएलईज ऐसे भी हैं जो कि सीएससी में यूसीएल का रजिस्ट्रेशन उनका नहीं हो पाता है या किसी कारण से वो यूसीएल नहीं कर पाते हैं, या किसी किसी के पास में जो है सीएससी आईडी नहीं होता है और वो जो है आधार में काम करना चाहते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीटली बताने वाला हूं कि आप जो है बिना सीएससी के भी आधार सेवा केंद्र ले सकते हैं और उसका प्रोसेस क्या है। मतलब आप जो है सीएससी वीएलई हैं और अगर आप लेना चाहते हैं तो भी आप इसको ले सकते हैं, और अगर आपके पास में सीएससी आईडी नहीं है और आप जो है आधार सेवा केंद्र लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आज के इस वीडियो में कंप्लीटली इंफॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूं। तो यार वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा, काफी ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो है। तो चलिए फिर शुरू कर लेते हैं इस कमाल की वीडियो को। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको UIDAI की ऑफिशियली वेबसाइट पर आ जाना होगा। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो आप जो है गूगल पे भी डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं uidai.gov.in, तो भी आप जो है इस वाली वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो सकते हो। तो यहाँ पर जो है आपको इस तरह का इंटरफेस पेज देखने के लिए मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है कुछ ऑप्शन दिखाई देते हैं, जैसे कि माई आधार। तो यहाँ पर जो है आपको सेकंड नंबर के ऑप्शन पे आ जाना है, अबाउट UIDAI। तो यहाँ पर आपको अपने कर्सर को ले आना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर जो एक ऑप्शन आ जाएगा आधार डैशबोर्ड का, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है आपके सामने welcome to Aadhaar dashboard का एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको इनरोलमेंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको जो है ई केवाईसी का ऑप्शन मिलेगा। आपको सबसे पहले क्या करना है, इनरोलमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इनरोलमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है टोटल आधार जनरेट संख्या दिखाई देगी। टोटल यहाँ पर एक्टिव इनरोलमेंट एजेंसीज जो है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगी। इतनी सारी एजेंसीज है, मतलब 877 एजेंसीज हैं जो कि यहाँ पर इनरोलमेंट का काम देती है। तो यहाँ पर आपको जो है बाय इनरोलमेंट एजेंसीज के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप बाय इनरोलमेंट एजेंसीज के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर जो है Aadhaar generate process in agencies, यहाँ पर आपको वो सारी एजेंसीज दिखाई देंगी जो कि आधार का काम करती है, जो कि आधार सेंटर प्रोवाइड करती है और आधार का काम करती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारी कंपनी देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पर आपको जो है ग्राफ लेवल भी देखने के लिए मिल रहा है। मैं थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन कर लेता हूं। तो जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपको बहुत सारी कंपनी देखने के लिए मिल रही है।
और यहाँ पर जो है कौन सी कंपनी ने कितने Aadhaar Center प्रोवाइड कराए हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है इस ग्राफ के माध्यम से। अब दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर जो सबसे ज्यादा Aadhar Center प्रोवाइड कराने वाली कंपनी है या जो सबसे ज्यादा Aadhar Center प्रोवाइड कराने वाली एजेंसी है उसका नाम है कर्वी डाटा मैनेजमेंट। यहाँ पर आपको नंबर एक पर ही ये कंपनी मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर और भी बहुत सारी कंपनीज है, तो आपको क्या करना है, अनदर टेब ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है कर्वी डाटा मैनेजमेंट। तो जैसे ही आप यहाँ पर कर्वी डाटा मैनेजमेंट के नाम से सर्च करते हैं तो, तो यहाँ पर जो है आपको पहले ही वेबसाइट मिल जाएगी, आपको इसको ओपन कर लेना है। लिंक मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं कर्वी डाटा मैनेजमेंट का यहाँ पर ऑफिशियली पेज आ चुका है। अब आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ चले जाना है। तो जब आप नीचे की तरफ चले जाते हो तो यहाँ पर आपको जो है कर्वी डाटा मैनेजमेंट कंपनी के बारे में सारी डिटेल मिल जाएगी। अब दोस्तों अगर आपको Aadhar Center ओपन करना है तो यहाँ पर आपको जो है कुछ ऑफिशियली नंबर दिए गए हैं जो कि कर्वी डाटा के कस्टमर केयर के नंबर हैं। यहाँ से जो है आपको फुली सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर आपको जो है फुली इंफॉर्मेशन मिलने वाली है कि किस किस प्रोसेस के माध्यम से जो है आप अपना Aadhar Center ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कॉन्टेक्ट अस पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप कॉन्टेक्ट अस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने किस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा। यहाँ पर जो है आपको आपका नाम एंटर कर देना है, यहाँ पर आपको आपका ईमेल एड्रेस एंटर कर देना है, यहाँ पर आप अपना फोन नंबर लिखेंगे, यहाँ पर आप जो है सब्जेक्ट दे देंगे, जैसे कि आप Aadhar Center ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको जो है कंपनी को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो है आपको पर्पस बता देना है, आप रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, जैसे अगर आप Aadhar Center लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रिक्वेस्ट टाइप करेंगे और यहाँ पर जो भी आपका मैसेज है, जो भी आप कंपनी को भेजना चाहते हैं, जैसे कि मैं Aadhar Center ओपन करना चाहता हूं तो यहाँ पर आप उसको टाइप कर दीजिए। इस वाले कैप्चा को आप यहाँ पे फिल करेंगे एंड सेंड मैसेज पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्स मिल जाएगा कंपनी की तरफ से कि आपको जो है आगे क्या-क्या प्रोसेस करनी होगी। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि यहाँ पर आपको जो है एक और कंपनी मिल जाती है तारा सॉफ्टवेयर लिमिटेड, तो इसको भी आप यहाँ पे सर्च कर लीजिए गूगल पर। तो दोस्तों यहाँ पर जो आप देख रहे हैं तारा सॉफ्टवेयर का कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज रहेगा। तो यहाँ पर भी आपको जो है एक ऑप्शन मिल जाता है कॉन्टेक्ट अस, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं तो यहाँ पर जो है आपको इस तरह का एक फॉर्म मिल जाएगा, कॉन्टेक्ट फॉर्म। यहाँ पर जो है आपको आपका नाम लिख देना है, यहाँ पर आपको आपका ईमेल आईडी लिख देना है, यहाँ पर आप सब्जेक्ट लिख देंगे, फोन नंबर या मोबाइल नंबर आप यहाँ पे एंटर करेंगे और यहाँ पर जो है आप अपना मैसेज टाइप कर देंगे जो भी आप कंपनी के साथ में बात करना चाहते हैं। जैसे कि आप Aadhar Center से रिलेटेड बात करना चाहते हैं तो आप अपना मैसेज यहाँ पर टाइप कर देंगे एंड सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों जब आप यहाँ पे सबमिट कर देते हो तो यहाँ पर जो है आपको कंपनी की तरफ से एक मैसेज किया जाएगा जिसमें कि आपको सेंटर ओपन करने के बारे में सारी चीजें बता दी जाएगी और उसके बाद जो है आप इजीली अपना Aadhar Center ओपन कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाते हैं, कॉन्टैक्ट सपोर्ट भी बहुत अच्छा है इनका। तो यहाँ से जो है आप इनसे बात भी कर सकते हैं डायरेक्टली। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है फैक्स नंबर भी मिल जाता है, आप चाहें तो अपना मेल यहाँ पर फैक्स भी कर सकते हैं और इस वाले ईमेल पर जो है आप मेल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप आधार एजेंसीज के साथ में बात करके आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं, वो भी बिना सीएससी के। ये उसका कंप्लीट प्रोसेस था जो कि मैंने आप लोगों को बताया। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।